MyCartoonTV.
एक घर का सीन जो कि अंदर से बाहर से पूरी तरह से सजा हुआ था। अंदर एक चुड़ैल सजी हुई बैठी थी और उसे देखकर लग रहा था कि वो किसी का इंतजार कर रही थी। <laughs> आज भी नहीं आया कोई। लगता है ये दिन भी उनका इंतजार करते हुए ही निकल जाएगा। और फिर अचानक जोर जोर से हंसने लगती है। गुस्से में वो सारे घर को तहस नहस कर देती है। नहीं छोड़ूंगी, तुमने मेरे प्यार का मजाक बनाया है, तुम्हें इसकी सजा भुगतनी पड़ेगी। संतनगर नाम का एक गांव था जहां एक परिवार रहता था। उस परिवार में रोशनी, उसका पति सुंदर और उसके सास ससुर रहते थे। रोशनी एक समझदार औरत थी और वो हर काम को सोच समझ कर करती थी। बस उसे एक ही दुख था कि उसका पति काम में इतना व्यस्त रहता था कि उसके पास अपने परिवार के लिए जरा भी समय नहीं था। सुंदर दिन रात अपने काम में व्यस्त रहता था। रोशनी के सास ससुर रोशनी का बहुत ख्याल रखते थे। वो उसे अपनी बेटी की तरह मानते थे। रोशनी भी उनका पूरा ख्याल रखती थी। रोशनी का पति सुंदर दूसरे गांव में काम के लिए जाता था। वो कभी-कभी अपने घर पर आता था और घर आकर भी वो अपने दोस्तों के साथ ज्यादा समय बिताता था। सुंदर के माँ-बाप उसे बहुत समझाते थे कि वो रोशनी का भी ध्यान रखे, पर सुंदर सुनी की अनसुनी कर देता था। रोशनी का पति काम के लिए दूसरे गांव गया था। वो वहां जाकर भूल ही गया कि कुछ दिनों में उसकी शादी की सालगिरह आने वाली थी। लेकिन फिर अचानक उसे उसी दिन याद आया कि आज उसकी सालगिरह है, तो वो जल्दी से अपने घर की ओर चलने लगता है। इधर रोशनी बहुत खुश थी। वो घर को सजाने में लगी हुई थी। माँ जी, कहाँ है ये? देखिए मैंने पूरे घर को सजा दिया है, आकर देखो ना कैसा लग रहा है घर। अरे रोशनी बेटा, तू हर साल इस दिन को भूलती नहीं है ना? <laughs> हाँ माँ जी, कैसे भूल सकती हूँ? आज के दिन ही तो मुझे इतना अच्छा घर मिला, नहीं तो मुझ जैसी अनाथ लड़की को कौन अपने घर की बहू बनाता। अरे नहीं बेटी, ऐसी बात नहीं करते। इतने में रोशनी के ससुर भी आ जाते हैं। रोशनी को इतना खुश देखकर वो भी खुश होते हैं, लेकिन मन ही मन सोचने लगते हैं कि उनके बेटे को इतनी अच्छी लड़की कैसे मिल गई। रोशनी अपनी सास से कहती है, अच्छा माँ, मैं अब तैयार होने जा रही हूँ, अगर वो आए तो उन्हें रोक कर रखना, कहीं ऐसा ना हो कि पिछले साल की तरह वो बीच में ही चले जाएं और लोगों के ताने मुझे सुनने को मिले।
ऐसा कहकर वो कमरे के अंदर चली जाती है। कुछ देर बाद सुंदर आता है। वो घर की सजावट पर कोई ध्यान नहीं देता। वो अपनी माँ से कहता है,
माँ, मुझे कुछ दिनों की छुट्टी मिली है। मैं अब कुछ दिनों तक आप लोगों के साथ ही रहूँगा।
सुंदर की माँ ये सुनकर बहुत खुश होती है। तभी अचानक उसकी नज़र घर पर पड़ती है तो वो कहता है,
माँ, आज क्या है? ये घर को इतना सजा क्यों रखा है?
अरे बेटा, तू भी अच्छा मज़ाक कर रहा है। बोल तो ऐसे रहा है कि जैसे तुझे पता ही नहीं कि आज क्या है। इतने में रोशनी भी पूरी तरह से तैयार होकर बाहर आ जाती है। वो बहुत ही सुंदर लग रही थी। सुंदर उसे देखकर कहता है,
अरे माँ, ये रोशनी को क्या हुआ? ये इतनी तैयार होकर कहाँ जा रही है?
रोशनी उसकी ये बात सुनकर नाराज़ हो जाती है और दोबारा अपने कमरे में चली जाती है। सुंदर भी उसके पीछे पीछे जाता है।
अरे रोशनी, तू तो नाराज़ हो गई। मैं तो मज़ाक कर रहा था। मुझे पता है आज हमारी सालगिरह है। आज हमारी शादी को पूरे दो साल हो गए हैं। क्यों? ठीक कहा ना मैंने?
रोशनी ये सुनकर बहुत खुश होती है और सुंदर के गले लग जाती है। वो दोनों बाहर आते हैं कि तभी एक आदमी आता है और वो सुंदर से कहता है।
अरे सुंदर भाई, आपको मालिक ने अभी बुलाया है, बहुत ज़रूरी काम है। पर मैं अभी कैसे आ सकता हूँ?
कुछ देर तक वो मना करता रहता है, लेकिन फिर वो उस आदमी के साथ चल देता है। बाहर आकर वो उस आदमी से कहता है।
अरे यार, तूने सही समय पर बुला लिया मुझे, वरना आज तो मैं इस फालतू के झमेले में फंसा ही रह जाता हूँ।
ऐसा कहकर वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं और दूसरे गाँव में जाकर मज़े करते हैं। सुंदर अपने दोस्त को बुलाता है और उनके साथ खाने पीने लगता है। उसका एक दोस्त कहता है,
यार, तू कैसा पति है? आज के दिन भी तू अपनी पत्नी को छोड़कर हमारे साथ बैठा है यहाँ पर। हाँ यार, क्या करूँ? वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। वो तो माँ बाप ने उसे मेरे गले में टांग दिया, वरना मैं तो अपने लिए कोई पढ़ी लिखी लड़की चाहता था, लेकिन किस्मत ने मेरे पल्ले इस अनपढ़ गवार को बाँध दिया। लेकिन सुंदर, भाभी तो बड़ी समझदार है, पूरे गाँव में उसकी समझदारी की बातें होती हैं। लेकिन दोस्त, ये मेरे लायक नहीं है, मुझे तो कोई मॉडर्न लड़की से शादी करनी थी। खैर छोड़, चल कोई और बात करते हैं।
कुछ देर तक वो सब बात करते रहते हैं, फिर सब वहीं पर सो जाते हैं। इधर रोशनी सुंदर के वापस आने का इंतज़ार कर रही थी, पर वो नहीं लौटा। जो लोग भी वहाँ आए थे, वो भी चले गए थे। रोशनी को बहुत दुख हुआ। वो रोती हुई अपने कमरे में चली गई और दरवाज़ा बंद कर दिया और गुस्से में उसने अपने पूरे कमरे की सजावट को तहस नहस कर दिया। कितनी कोशिश की है मैंने इस रिश्ते को निभाने की, लेकिन अब मैं और नहीं सह सकती।
रोशनी बेटी बेटी दरवाज़ा खोलो। बेटी, हम सब तो है ना तुम्हारे साथ रोशनी।
उसके सास ससुर दरवाज़ा खटखटाते रहे पर उसने दरवाज़ा नहीं खोला। वो अंदर से कहती है, बाबूजी, आप सो जाओ, मैं ठीक हूँ। अभी थोड़ी देर में ठीक हो जाऊँगी। आप दोनों जाओ और आराम करो। सास ससुर उसकी बात सुनकर वहाँ से चले जाते हैं और दुखी मन से सो जाते हैं। ये सुंदर ने ठीक नहीं किया जी। बेचारी रोशनी ने कितने मन से सारा घर सजाया था।
तुम ठीक कहती हो, आने दो कल सुंदर को, मैं उसकी खबर लेता हूँ।
अगले दिन जब रोशनी की सास देखती है तो रोशनी अपने कमरे में ही नहीं थी। उसकी सास रोशनी को ढूंढती है, पर रोशनी कहीं नहीं मिली। कुछ देर में उसके ससुर भी वहाँ आ जाते हैं, वो भी रोशनी को आवाज़ देते हैं, पर कोई नहीं सुनता।
रोशनी, कहाँ हो तुम बेटी?
कुछ देर बाद सुंदर भी वहाँ आ जाता है। सुंदर को देखकर उसके पिताजी कहते हैं,
अरे नलायक, तेरी वजह से इतनी अच्छी बहू पता नहीं कहाँ चली गई। तूने उसे बहुत दुख दिया है, लेकिन उसने कभी शिकायत नहीं की।
सुंदर चुपचाप अपने पिताजी की बात सुन रहा था। फिर उसकी माँ कहती है, जा ढूंढ कर ला उसे, कहीं वो कुछ कर ना ले। सुंदर रोशनी को ढूँढने चला जाता है। वो पूरे गाँव में उसे देखता है, पर वो कहीं नहीं मिलती। जब वो थक हार कर घर की तरफ़ जा रहा होता है तो उसको जमुना काकी मिलती है। अरे बेटा, तू सुंदर है ना, रोशनी का पति?
हाँ हाँ मैं ही उसका पति हूँ। क्या आपने उसे देखा है कहीं?
हाँ हाँ मैंने कल रात के समय उसे उस पहाड़ी के पास जाते देखा था। जो भी वहाँ जाता है बेटा, वो वापस नहीं आता। जा, जल्दी जा, कहीं उसको कुछ हो ना गया हो। सुंदर भागता हुआ पहाड़ी के पास जाता है, पर वहाँ कोई नहीं होता। वो पहाड़ी के नीचे भी देखता है, पर उसे कुछ नहीं दिखता। तभी अचानक उसकी नज़र ज़मीन पर पड़ी कुछ चीज़ों पर पड़ती है, जो कि रोशनी की थी। वो समझ जाता है कि रोशनी ने यहाँ से कूदकर अपनी जान दे दी है।
हे भगवान, रोशनी ने तो यहाँ से कूदकर अपनी जान दे दी। अब मैं क्या करूँ?
कुछ देर सुंदर वहीं पर बैठ जाता है और सोचने लगता है कि अब क्या करे।
अरे, एक तरह से देखा जाए तो अच्छा ही हुआ, और मैं इस गवार के साथ ज़िंदगी भर पिसने से भी बच गया। अब यहाँ से जाता हूँ और मैं पिताजी को भी बता देता हूँ।
सुंदर वहाँ से वापस आ जाता है। घर आकर वो माँ बाप को रोशनी के बारे में सब कुछ बता देता है। सब जानकर उसके माँ बाप को बहुत धक्का लगता है।
है भगवान, ये क्या हुआ? कितनी समझदार और गुणों वाली थी मेरी बहू, लेकिन इस निकम्मे की वजह से आज उसको अपनी जान देनी पड़ी।
सुंदर उन्हें तसल्ली देने लगा। कुछ दिनों बाद गाँव के लोग आपस में बातें करने लगे कि
रामू, तुम्हें पता है सुंदर की पत्नी ने उस पहाड़ी से कूदकर अपनी जान दी है। ये तुम क्या बोल रहे हो हरिया? वो भला अपनी जान क्यों देगी वहाँ से कूदकर? भाई ज़्यादा तो मुझे नहीं पता, लेकिन मेरी घरवाली बता रही थी कि सुंदर उसको बहुत परेशान करता था। हरिया, अगर ये सच है तो फिर सुंदर की खैर नहीं अब, क्योंकि जो भी वहाँ से कूदकर अपनी जान देता है उसकी आत्मा को कभी शांति नहीं मिलती और उसकी आत्मा भटकती रहती है और अपना बदला लेकर ही शांत होती है।
जब ये बात सुंदर के माता पिता को पता चलती है तो ये सुनकर वो थोड़ा डर जाते हैं। उन्हें लगता है कि कहीं रोशनी की आत्मा अपना बदला लेने के लिए उनके बेटे को ही कोई नुकसान ना पहुँचा दे। इसीलिए वो अपने बेटे को उस गाँव से दूर जाने के लिए कहते हैं।
बेटा सुंदर, तेरा भी यहाँ पर रहना ठीक नहीं है। तू यहाँ से हमेशा के लिए चला जा और अपने हिसाब से अपनी ज़िंदगी जी ले।
हाँ बेटा, चाहे तूने जो भी अपराध किया है, लेकिन एक माता पिता हमेशा अपनी औलाद का भला ही चाहते हैं। तू चला जा यहाँ से। अगर रोशनी की आत्मा यहाँ पर आएगी तो हम उसे कहेंगे कि वो हमारी जान ले ले।
ठीक है पिताजी, मैं कल सुबह ही यहाँ से चला जाऊँगा।
और फिर वही हुआ जिसका डर था। रोशनी की आत्मा चुड़ैल बनकर वापस आ जाती है। वो पूरे गाँव में भटकने लगती है। सुंदर के माँ बाप भी अब इस दुनिया से जा चुके थे। रोशनी चुड़ैल बनकर अपने घर आती है तो वो देखती है कि वहाँ तो कोई नहीं है। ये क्या हुआ मेरे घर को? मैंने तो इसको कितना सजा कर रखा हुआ था। इसकी ये हालत किसने की? पूरा घर खंडहर बन चुका था। जिस घर को उसने इतने प्यार से सजा कर रखा था, आज वो एक खंडहर बन गया था। उसे ये देखकर बहुत गुस्सा आया और वो वहाँ बैठकर सुंदर का इंतज़ार करने लगी। सुंदर, कहाँ हो तुम? इस सब के लिए तुम ही जिम्मेदार हो। तुमको ज़िंदा नहीं छोड़ूँगी मैं। वो चुड़ैल इधर से उधर जाने लगती है ज़ोर ज़ोर से चीखती है। कभी हंसने लगती है तो कभी रोती है। संत नगर में रोज रात को रोशनी की आत्मा भटकती थी। रोशनी ने पहाड़ी से कूदकर अपनी जान दे दी थी, इसलिए वो अब चुड़ैल बन गई थी। कहाँ गए सब? कोई भी नज़र नहीं आ रहा। ना ही सुंदर, ना ही माँ बाबूजी। आखिर कहाँ गए सब?
चुड़ैल उस घर में सारे परिवार को रोज रात को आकर ढूंढती थी, लेकिन वहाँ पर अब कोई भी नहीं था। वो रात भर उसी घर में रहती थी और सुबह होने पर वहाँ से चली जाती थी। वो चुड़ैल गाँव वालों को तो कुछ नहीं कहती थी, लेकिन रात भर उस घर से तरह तरह की आवाज़ें आने के कारण गाँव वाले भी रात भर सो नहीं पाते थे।
भाई गंगा राम, कुछ समझ में नहीं आ रहा कि हम इस चुड़ैल का क्या करें। हमारे तो बच्चे रात रात भर डरते रहते हैं और सो भी नहीं पाते। तो भैया, वैसे तो ये रोशनी की आत्मा किसी को कुछ नहीं कहते, लेकिन भैया चुड़ैल तो चुड़ैल है, क्या पता कल को हमारे घरों में ही आ जाए, हमको कुछ तो करना ही पड़ेगा।
ठीक कहते हो तुम सब, ये सब उस सुंदर के कारण ही हुआ है। इतनी अच्छी गुणवान पत्नी की उसने कोई कदर नहीं की, इसीलिए उस बेचारी को अपनी जान देनी पड़ी।
वो सब तो ठीक है काकी, लेकिन अब ये बताओ कि इस मुसीबत का क्या करें?
देखो गाँव वालों, हमको किसी बाबा की मदद लेकर ये जानना होगा कि आखिर ये चुड़ैल चाहती क्या है, क्योंकि जब तक उसको मुक्ति नहीं मिलती वो इसी तरह गाँव में भटकती रहेगी।
ठीक है, मैं आज ही जाता हूँ। सूरज नगर में एक बाबा है, वो हमारी समस्या का कोई हल निकाल सकते हैं।
दुखिया सूरजनगर के लिए चल देता है। सूरजनगर पहुंचकर वो बाबा को सारी बात बताता है। वो बाबा को बताता है कि किस तरह वो चुड़ैल रात भर उस घर में रहती है और सुबह होने पर चुपचाप चली जाती है। सब जानकर बाबा कहते हैं,
ठीक है बच्चा, मैं तुम्हारे साथ तुम्हारे गाँव चलता हूँ।
दुखिया और बाबा सूरजनगर से संत नगर की तरफ़ चल देते हैं। उनकी बैलगाड़ी शाम होने पर संत नगर पहुँच जाती है। बाबा सब गाँव वालों से बात करते हैं।
कोई मुझे विस्तार से बता सकता है कि रोशनी ने अपनी जान क्यों दी थी?
बाबा, रोशनी अपने पति सुंदर से बहुत प्यार करती थी, लेकिन सुंदर उससे हमेशा दूर रहने के बहाने ढूंढा करता था। सारे गाँव वाले रोशनी की तारीफ़ किया करते थे, लेकिन सुंदर को तो बस उसमें कमी ही दिखाई देती थी।
सुंदर को उसमें क्या कमी दिखाई देती थी? क्या वो सुंदर नहीं थी?
बाबा, रोशनी तो बहुत सुंदर थी, बस वो ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं थी और सुंदर ज़्यादा पढ़ लिख गया था, शहर में नौकरी करता था, इसीलिए उसका दिमाग खराब हो गया था, जो बेचारी रोशनी की कदर नहीं की उसने।
लेकिन अचानक से सुंदर कहाँ चला गया?
बाबा, जिस दिन रोशनी ने अपनी जान दी, बस उसके दो तीन दिन के बाद ही एक रात को सुंदर के घर में आग लग गई और सब उसी आग में जल गए।
नहीं, अगर सब उसी आग में जल गए होते तो चुड़ैल कभी नहीं आती। ज़रूर कोई गड़बड़ है। आज रात को उस चुड़ैल से मिलकर कुछ पता चलेगा।
रात होने पर गाँव वाले उस बाबा को लेकर रोशनी के घर की तरफ़ जाते हैं। उस घर के सामने पहुँचने पर सब रुक जाते हैं।
एक आदमी घर के अंदर जाओ।
दुखिया हिम्मत करके घर के अंदर जाता है, तभी वो चुड़ैल उसको पकड़ लेती है। क्यों आया तू इस घर के अंदर? ज़िंदा नहीं छोड़ूँगी तुझे। चुड़ैल दुखिया को हवा में लटका देती है। दुखिया का डर के मारे बुरा हाल था। वो अपनी मदद के लिए बाबा को बुलाना चाहता था, लेकिन उसके मुँह से आवाज़ ही नहीं निकल रही थी। बहुत कोशिश करने के बाद।
बाबा मुझे बचाओ, बाबा मुझे बचाओ, इस चुड़ैल ने मुझे पकड़ लिया, बाबा मुझे बचाओ।
तू चाहे जिस बाबा को भी बुला ले, अब मैं तुझे ज़िंदा नहीं छोड़ूँगी। दुखिया की आवाज़ सुनकर बाबा भी अंदर आते हैं और उसको हवा में लटका देखते हैं। तो दूसरी तरफ़ वो चुड़ैल भी हवा में लटकी हुई थी और गुस्से में चिल्ला रही थी।
शांत हो जा चुड़ैल, आखिर तू यहाँ पर क्यों भटक रही है?
वो चुड़ैल अभी भी गुस्से में थी और बाबा पर भी हमला कर देती है। बाबा उस पर अपनी मंत्र शक्ति चलाते हैं।
मेरी बात ध्यान से सुन चुड़ैल, देख, मैं यहाँ पर तेरी मदद करने आया हूँ। मैं तुझे मुक्ति दिलाने आया हूँ। तू मुझे बता कि तू क्या चाहती है। तू क्यों इस तरह भटक रही है?
मैं तुझ पर कैसे भरोसा करूँ? कहीं तू मुझे कैद करके यहाँ से चला गया तो?
नहीं रोशनी, तू मुझ पर भरोसा कर सकती है। मुझे कोई लाभ नहीं होगा तुझे कैद करके। मुझे तो इन गाँव वालों ने यहाँ पर बुलाया है, क्योंकि वो भी चाहते हैं कि तुझे मुक्ति मिले।
हाँ रोशनी, तू तो हम सबकी चहेती थी बेटी। पता नहीं तूने ये कदम क्यों उठाया। देख, जो भी बात है तू बाबा जी को बता दे, ये तेरी मदद करेंगे और तुझे मुक्ति मिल जाएगी। मुझे सुंदर चाहिए, बस जब तक मैं उस सुंदर को नहीं मारूँगी मुझे चैन नहीं मिलेगा।
लेकिन सुंदर और उसके माता पिता तो एक दुर्घटना में इसी घर में जल गए थे।
नहीं, इस घर में आग लगी थी और उस आग में सिर्फ़ माँ बाबूजी ही जले थे, सुंदर नहीं।
ये तुम क्या बोल रही हो?
हाँ, सुंदर भी उसी हादसे में जल गया था। नहीं, जब मैं पहली बार चुड़ैल बनकर इस घर में घुसी थी, मुझे माँ बाबूजी के मरने का एहसास हो गया था। मैंने उस जलते हुए घर को महसूस किया था, उसमें जलते हुए माँ बाबूजी को भी। लेकिन सुंदर उस आग में नहीं जला। मुझे सुंदर चाहिए। वो चुड़ैल वहाँ से चीखती हुई चली जाती है और उसका ये रूप देखकर गाँव वाले भी डर गए थे।
बाबा जी अब हम क्या करें? अगर सुंदर ज़िंदा है तो वो कहाँ है?
इसका जवाब तो तुम सबको मिलकर ही ढूंढना होगा, क्योंकि यदि चुड़ैल बोल रही है कि सुंदर इस आग में नहीं जला तो इसका मतलब साफ़ है कि सुंदर ज़िंदा है। अब तुम सब सुंदर को तलाश करने में लग जाओ, क्योंकि सुंदर मिलेगा तभी ये चुड़ैल यहाँ से जाएगी। हमको याद है, एक बार हम शहर गए थे किसी काम से, तो सुंदर हमको वहाँ पर मिला था और वो हमको अपनी फैक्ट्री में भी ले गया था। हम कल सुबह ही शहर के लिए निकल जाते हैं और उस फैक्ट्री में देख कर आते हैं। रामसुख, तुम सुबह होते ही शहर के लिए रवाना हो जाना, और यदि तुमको सुंदर मिलता है तो उसको इस बारे में कुछ मत बताना।
अगले दिन सुबह ही रामसुख सुबह वाली पहली बस पकड़कर शहर के लिए निकल जाता है। शहर पहुंचकर वो उसी फैक्ट्री में जाता है तो उसको वहाँ पर सुंदर दिख जाता है। वो जल्दी से सुंदर के पास जाता है और
अरे सुंदर, तुम ज़िंदा हो और हम सोच रहे थे कि तुम्हारा परिवार आग में जल गया है। क्या बताएँ रामसुख, उस रात घर में आग लगने से हम किसी तरह बच गए, लेकिन फिर हमारा दिल नहीं किया गाँव में रुकने का, तो हम रात को ही गाँव छोड़कर शहर आ गए।
रामसुख सुंदर को चुड़ैल वाली कोई बात नहीं बताता और वहाँ से वापस गाँव के लिए चल पड़ता है। बस में बैठे हुए रामसुख को गाँव पहुँचने में रात हो गई थी। वो बस से उतरकर सीधा सुंदर के घर की तरफ़ जा रहा था, जहाँ पर बाबा और गाँव वाले उसका इंतज़ार कर रहे थे।
रामसुख कभी आया नहीं शहर से, उसके आने के बाद ही हमको सच्चाई का पता चलेगा।
बाबा, यदि सुंदर ज़िंदा हुआ तो क्या होगा?
यदि सुंदर ज़िंदा हुआ तो हमको किसी तरह सुंदर को यहाँ बुलाना होगा और उसके हाथों से हवन करवाना होगा, जिससे इस चुड़ैल को भी मुक्ति मिल जाएगी।
रामसुख भी तेज़ी से चल रहा था कि तभी उसको पीछे से आवाज़ आती है। रामसुख, कहाँ जा रहे हो इतनी जल्दी में? रामसुख मुड़कर पीछे की तरफ़ देखता है तो उसको वही चुड़ैल दिखाई देती है। चुड़ैल रामसुख को हवा में उल्टा लटका देती है और ज़ोर ज़ोर से हंसने लगती है। <laughs> रामसुख, ज़िंदा रहना चाहते हो या मरना चाहते हो?
मुझे जाने दो, मैंने तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ा।
जल्दी बताओ मुझे कहाँ से आ रहे हो तुम? रामसुख तोते के जैसे बोलना शुरू कर देता है कि वो शहर से आ रहा है और सुंदर भी वहाँ पर ज़िंदा है। चुड़ैल रामसुख को नीचे उतार देती है और वहाँ से चली जाती है। रामसुख भी जल्दी बाबा के पास पहुँचता है और सब कुछ बाबा को बता देता है।
ये तो बहुत बुरा हुआ। पहले हम हवन करके उस चुड़ैल को भी मुक्ति दिला सकते थे और सुंदर को भी बचा सकते थे, लेकिन अब सुंदर का बचना मुश्किल है।
सुंदर वहाँ शहर में सो रहा था कि तभी वो चुड़ैल वहाँ आ जाती है और सुंदर को हवा में लटका देती है और उसको मारना शुरू कर देती है। सुंदर को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि उसके साथ ये क्या हो रहा है। क्यों सुंदर? क्या सोचता था तू कि शहर में आकर रहेगा तो किसी को पता नहीं चलेगा?
कौन हो तुम? मुझे मत मारो, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है?
तूने ही मेरा सब कुछ बिगाड़ा है सुंदर। मैं रोशनी हूँ देख, और तूने मुझे क्या बना डाला। तेरी वजह से मुझे अपनी जान देनी पड़ी है।
रोशनी, मुझे मत मारो। देखो, मैंने कभी भी तुम्हारे ऊपर हाथ नहीं उठाया, ना ही तुम्हें कभी मारा, ना ही कभी गाली दी, फिर तुम मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही हो?
मैंने तुझे अपनी मौत का जिम्मेदार तो माना है, लेकिन तुझे उसके लिए सजा देने नहीं आई हूँ। मैं तो ये जानना चाहती हूँ कि तूने अपने ही माता पिता की जान क्यों ले ली? जिन्होंने तुझे जन्म दिया, तूने उनको ही मार दिया।
रोशनी, मैं उन्हें मारना नहीं चाहता था, लेकिन तुम्हारे जाने के बाद एक दिन माँ पिताजी ने मुझसे कहा,
बेटा सुंदर, तू शहर चला जा। मैंने सुना है कि उस पहाड़ी से जान देने के बाद इंसान की आत्मा भटकती रहती है।
हाँ बेटा, कहीं रोशनी चुड़ैल बनकर आ गई तो वो तुझे ज़िंदा नहीं छोड़ेगी, इसलिए तू चला जा बेटा।
तू शहर में ही जाकर रहे अब। तू दूर रहेगा लेकिन सुरक्षित तो रहेगा ना बेटा। यहाँ पर तेरी जान को खतरा ही है अब।
मैं आज रात ही शहर की बस लेकर शहर के लिए निकल जाता हूँ। रात होने पर मैं शहर के लिए निकल ही रहा था कि तभी मेरे दिमाग में ख्याल आया कि अगर रोशनी की आत्मा सच में आ गई और माँ पिताजी को अपने वश में कर लिया और सब जानकर वो शहर आकर मुझे भी मार देगी। इसलिए रात को जब मैं शहर आने के लिए निकल रहा था तो हमने आने से पहले सारे घर को ही आग लगा दी। मुझसे बहुत बड़ी गलती होगी रोशनी, मुझे माफ़ कर दो।
सुंदर, ये ऐसी गलती है जिसे मैं तो माफ़ नहीं कर सकती। इसके लिए तुम्हें अपनी जान देनी ही होगी। चुड़ैल ने सुंदर को फिर से मारना शुरू कर दिया था। सुंदर चीख रहा था, लेकिन उसकी चीख पुकार सुनने वाला वहाँ पर कोई नहीं था। चुड़ैल ने सुंदर को बहुत मारा और फिर उसको उसी कमरे में छोड़कर वहाँ से बाहर चली जाती है। थोड़ी देर बाद सुंदर की आँखें खुलती है।
अरे, वो चुड़ैल दिखाई नहीं दे रही। क्या वो मुझे मरा हुआ समझकर यहाँ से चली गई है? हे भगवान, बस आज तू मुझे इस चुड़ैल से बचा ले।
सुंदर अभी अपने आप से ये सब बातें कर ही रहा था कि तभी उसके कमरे में आग लग जाती है। उसका कमरा आग से जलने लगा था।
ये आग कैसे लग गई? बचाओ बचाओ। आ, मेरे अंदर तो इतनी ताकत भी नहीं कि मैं खड़ा हो सकूँ। उस चुड़ैल ने तो मेरी सारी हड्डियाँ ही तोड़ दी।
कुछ ही देर में वो कमरा धू धू करके जलने लगता है और सुंदर भी उसी आग में जल जाता है। चुड़ैल भी उस आग से थोड़ी दूरी पर खड़े होकर सब कुछ देख रही थी।
सुंदर, तूने काम ही ऐसे किए थे कि तेरा ज़िंदा रहना ठीक नहीं था। माँ बाबूजी, मैंने आपकी मौत का बदला भी ले लिया है। हाँ, अब मुझे शांति मिली।
चुड़ैल अब वहाँ से चली गई और थोड़ी देर में वो अंधेरे में गायब हो गई। उधर गाँव में भी उस दिन के बाद सुंदर के घर में कोई आवाज़ नहीं आई। लगता है रोशनी की आत्मा ने सुंदर को मारकर अपना बदला ले लिया।